तो बच्चों जैसा कि आप जानते हैं हर रोज सामको साथ वज़े से आपकी काउच्छानों की मैथमेटिक्स होती है तो उसी करम में हम आगे वड़ते हैं आज आपका exercise 8.1 का question number 4 है बहुत ही ध्यान पूरपक देखना question बहुत ही आफान है बस आपको एक बार समझना है question क्या कहता है कहरा कि दर्साइए कि एक वर्ग के विकर्ड बराबर होते हैं दर्साइए मतलब दिखाईए यानि कि प्रूव कीजिए कि एक वर्ग अर्थात square के जो diagonal होते हैं वो equal होते हैं एक स्क्वायर के डाइगोनल इक्वल होते हैं इसको क्या करना है प्रूब करना है सिर्फ इतना करने से ही काम नहीं चलेगा आगे कह रहा है कि और परस पर समकोन पर सम्दुभाजित करते हैं यानि वो 90 डिग्री फे क्या करते हैं ये भी दिखाना है चलिए हम समझ गए कि इस और बीडी ये भी क्या है डाइगोनल है क्योंकि एक स्क्वायर में दो डाइगोनल होते हैं तो पहले हम इनको बराबर प्रूब करना है बराबर इनको हम कब कर सकते हैं हमें ये एसी और ये बीडी को बराबर करना है तो हम ये तिर्भूज और ये तिर्भूज जिसमें मैं लिखो बच्चा आप लोग तिर्भूज कौन-कौन A B C और B A D या फिर D A V ठीक है लिखो A B C और और तिर्भूज B A D से अब ध्यान देना तिर्भूज A B C यानि यह तिर्भूज जहां यह तिर्भूज यह तिर्भूज यह तिर्भूज यह हँद नदोनों को ये ले रहे तब भी ये भी यूज हो रहा है तो हम लिख सकते हैं A B equal A B क्यों ऐसा हम क्यों लिख सकते हैं region लिखो कोश्ठक में common है क्या है ये common है ओके correct आगे देखो अब अगर ये दोनों क्या कर रहे हैं ita kangroons है अभी तो सिद्ध नहीं हुआ फिलाल हम सिद्ध कर रहे हैं इसमें अगर आप ध्यान दो तो कोंड B और कोंड A भी बराबर है कोंड B और कोंड A कहे लिए बराबर है तुम को कहें बराबर है भी या बराबर इसलिए है बत्चा क्योंकि दोनो 90 अंस हैं, हमें पता है ना कि एक जो वर्ग होता है, उनके चारों कोण 90 होते हैं पता है, होते हैं ना तो angle A, यानि ये पूरा-पूरा angle और angle B, ये पूरा-पूरा angle, दोनो 90 हैं ना, तो तुम यहाँ पर लिख सकते हो, angle A चाहे angle A लिखो, या फिर VAD और BAC लिखो, सिधा-फिधा AB लिख दो, ठीक है लिखो, angle B equal angle A ये बराबर क्यों है, लिखो दोनो 90 डिग्री हैं दोनो 90 अंस हैं, इंगलीज में लिखते हैं, बोत 90 डिग्री, ओके दो चीज़ें बराबर हो गई, हमें पता है कि सर्बांगसम, यानि kangurience करने के लिए, हमें एक और भी कोई चीज़ बराबर करना होगा चाहे तो एक कोण बराबर कर दें, या फिर एक भुजा बराबर कर दें तो बच्चा देखो, B, C अरे ये वाला तिरे भुज लोगे तो ये और ये भी हो जो रहा है तो यहाँ B, C को A, B के बराबर कर सकते हो या फिर चाहो तो B, C को A, D के बराबर कर दो, मतलब तो वही हुआ यार, लिखो B, C बराबर A, D, ठीक है B, C, A, D के बराबर क्यों बराबर है, क्योंकि वर्ग है, वर्ग की लिखो गयर की बुज़ा टो यूर्ग की बुज़ा क्या होती है आपस में बराबर होती है अब हमें लिख सकते हैं नीचे क्या वही जो हमें करना था हो गया हम प् scientists वात्षा नीचे लिख लो तुम क्या लिखोगे आता हां अरे वही जो जो ट्राइंगल था ये तिरबूज कैसे क्यों बुजा कोंड बुजा रीजन क्या लिखोगे ब्रेकट में लिख लो भाईया बुजा कोंड बुजा हो रहा है ना लिखो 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 चलो लिखो ऐसे से ना ऐस एसे से क्योंकि दो बार भुजा है लिखो ब्रेकट में बाईयसस एफ ए यह हो गए अब नीचे तुम लिख सकते हो क्या लिख सकते हो अरे लिख़ो भाही यार जो यार बराबर करना था भाया ना कि A C B D के बराबर करना था ना अब नहीं के लिख सकते हो इस लिए इस लिए A C बराबर B D अब यह क्यों बराबर है कौन सा तर्क है इसके पीछे ब्रेकट में लिखो by cpct क्या लिखोगे by cpct मतलब corresponding और क्या कहोगे corresponding part of congruence triangle ठीक है corresponding part of congruence triangle cpct का ही मतलब है कि अगर A B C और B A D congruence है तो इनकी जो संगत भूजा है वो बराबर होंगी तो भाईया यह संगत भूजा B D है और A C क्या है यह congruence side है ना यह oh sorry corresponding side है ना संगत भूजा है ना तीफ लिए बराबर हो पहला सिद्ध हो गया हमें दूसरा पहले करके दिखाना है फिर नभे दिखा देना है बस चलो इसको जल्दी लिख लो उसके बाद सिकन्ट पर चलते हैं इसको अमने तीन पार्ट में बांट रखा है अपने हिसाब से आप चाहो तो इसा करो या ना करो कोई मतलब नहीं है ठीक है लेकिन मैंने पहला कर दिया जल्दी लिखिए बहुत जल्दी करिए ज्यादा टाम नहीं इसको मिटा के आगे बढ़ता हूं बहुत फास्ट आप लोग इसे नोट क इसलिए नाम चाम के चक्कर है मत पढ़ो कि और पढ़ाई करो चलो आगे देखते हैं नहीं समझ में आएगा तुम कमेंट करोगे रिप्लाई देखो मिल रहा होगा सार आपको रिप्लाई कर रहे हैं है देखिए मैंने मिटा दिया हमें सिर्फ सीकंड वाला आप करना है मैं पीञाड करते हैं सम्दभाजीद करें बराबर बाग में बाढ़ते हैं यह प्रूब करना है इसके लिए हम क्या करेंगे यह रीग्ए यह तिर्फोज लेंगे अर अगर हम यह दोनों तिरफोज लए लें ले तो हमें क्या मिलेगा देखो ऐसे पी समझे लो यार्शlies अगर सलीरह अगर उसके एक्रडिंग हम इनका फिगर बनायें तो यह कुंछ ऐसे बनेंगे देखो ऐसे बनेंगे कि नहींgesetz तुम मुझे बताओ अइसे बनेंगे न बनेंगे न या यह यह जो यह प्यों यह यह उतने साने के यह तो क्या होते हैं जो एंगल बनता हो क्या होता है कांतर कोण होता है पलो होता की नहीं बेसिक कांसेप्ट सीखे हो तो बता दो नहीं सीखे हो तो जाने दो चलो देखो तो अगर हम इनके कोणों को काउंटिंग कर लें इसको मान लो एंगल एंगल टू मान ले ठीक है उधर तीन मान ले एक को फोर मान ले सब्सक्राइब करना देखो अभी सब्सक्राइब क्या पर बनेंगे तो यही चीछों बनेंगे एक तो 220 एफिर लिखेंगे तो तो तुम क्या कर सकते हो इनके कााँडिंगे पर किसे था कि बuit वाला पाट है न लिखो तिर्भूज A O B तथा तथा तिर्भूज C O D से तथा तिर्भूज C O D से अब ध्यान दीजिए क्या करना है इनको बहुत ही फैरे तिरे ट्राइंगल है यह मैंने इनको अलग अलग निकाल लिए यह ट्राइंगल और यह ट्राइंगल डेमरू जैसे अब इन में हमें देखो कोई भी साइड हम काट नहीं सकते हैं अब अगर तुम यह देखो बच्चा मालों इनके नाम में लिख देता हूं A B और इनके नाम C D तो तुम यह देखो A B और C D दोनों पैरलल नाइन है दोनों पैरलल है उनको एक रेखा A C क्या कर रही है जोड रही ना मतलब तिर्यक काट रही ना या फिर ऐसे लो बीडी क्या यह भी एक रेखा इनको क्या कर रही तो इनके उपर जो यह कौन बन रहे है तीन और एक यह किस परकार के कोण है आंतर कोण है तो तुम क्या लिख सकते हैं यहां पे यहां लिखो एंगल वान इक्वल अल्टर्नेट इंटीडियर एंगल हिंदी में लिखो अंताह आंतरी कोण अंताह आंतरी कोण इंगलिस वाले बच्चे लिखेंगे क्या लिखेंगे अल्टर्नेट इंटीडियर एंगल ओके यहोगे बराबर इसमें और भी चीज़ें बराबर है वह का बराबर है बच्चा के बराबर है क्यों बराबर है हमने यह ट्राइंगल यह ट्राइंगल लिया है तो बच्चा इसमें अगर तुम देखोगे तो ABCD के बराबर है कि नहीं है कोगे का है बराबर चुकि एक वर्ग है वर्ग की तो चारो साइड इकल होती न तो तुम लिखो यहां फर AB equals CD रीजन में लिख लो वर्ग की भुजाएं ठीक है वर्ग की भुजाएं वर्ग की भुजाएं आपस में क्या होती बच्चा बराबर होती है इतना ही नहीं जैसे तीन और एक बराबर है वैसे दो और चार भी बराबर है लिखो एंगल टू इकल एंगल फोर यह क्या है यह अभी वही हैँ प्रीन्ट इंटीरियर एंगल अन्ताह आंतरि कोड लिको अन्ताह आंतरिक कोड बस हो गय यूले के शो सरबंसम हो गई यह क्यूं हो गय अरे यार एक टी कौण बराबर है कौण और बराबर एक भुझा बराबर है एक सो जागा चुल सेसे तरिंक हो लिखो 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 बसाटा के ई triangle AOB, congruence to triangle COD अरे इतना होईगा तब तो बन गया काम ना चलो हो गया लिख लिया? चलो जल्दी करो इतना उतालो, फटा फट लिख लो यह कैसे हुआ? लिखो जिन लिखो by A S A, ठीक है? A S A से क्या हुआ? दोनों congruent proof हो गए अगर यह दोनों सर्वांगसम हो गए तो हमें पता है इनकी जो corresponding side equal होंगी तो बच्चा अगर तुम ले लो, यहां पर O मान लो तो AO की corresponding side क्या है? AO की corresponding side OC है तो नीचे तुम लिख सकते हो अताहा AO equal OC उसी तरह से OB equal OD ठीक है? यह क्यूं है? region लिख दो by CPCT क्यूं? by CPCT CPCT मतलब जानते हो? नहीं जानते हैं कमेंट करके बताना आपको वीडियो मिल जाएगा CPCT का एक अलग से class थी CPCT का मतलब होता है corresponding part of congruence triangle corresponding part of congruence triangle का मतलब होता है दो सर्वांगसम तिर्भुजों की संगत भुजाएं और संगत कोण part का मतलब सब कुछ होता है तो यह हो गए यानि हमने इनको यह भी प्रूब कर दिया कि यह दोनों एक दूसरे को संदुभाजित करते हैं वो भी प्रूब हो गया इसके अलामा वर्ग की जो भुजाएं हैं वो दोनों आपस में एक दूसरे को बराबर जगा पर करते हैं यह भी प्रूब हो गया यह सारे चीज़ें हो गई एक चीज़ अभी बाकी है क्या कह रहा था परस पर संदुभाजित करते हैं यह परस पर संदुभाजित करते हैं यह तो प्रूब हो गया लेकिन समकोंड पर नहीं हुआ उसके लिए हमें भी एक काम और करना है हमें दो ट्राइंगल इसमें ले करके बच्चा इनको एक बार फिर से और जो बच्चे हुए हैं उनको कंगुरियंट करना है उसके बाद फिर यह 90 के बराबर आजाएंगे तब हो जाएगा प्रूप इत वीडियो का डिस्क्रेप्शन देखें उसमें बहुत सारी डीटियल दी गई आपके काम की है चलो जल्दी आगे करो देखो बच्चा एक बात और समझ लो इतना करने के बाद तुम इसको पहले ना लिखना इतना जो भी मैंने नीची किया था उसको करने के बाद आप लिख B यानी यहतिरभुझ लेंगे और EOD यहनी कुल मिला करके हमारा ट्रैंगल हम इसे बनेगा इसको अगर मैं अलग से बनाना चाहां था उछी मतलत है इसको आप देयान से ने से ले ले तब तो हो सकता है ठीक है एक इसको एक इसको ले ले नहीं होगा ठीक है मतलब एक ही का होना चाहिए तो हम A, O, B और A, O, D दोनों में लेकर चलेंगे तो क्या होगा चलो ध्यान से देखो लिखो यहां पर A, O, A, O बराबर है A, O, E, O, A, O, कौन? A, O, अरे यारे यह वाला लोग यह वाला लेको दोनों में common है लिखो common है region लिखो common ब्रेकट में लिखो common है क्या बच्चा यह common है यह हो गया इसके अलमा अभी अभी हमने A, B और कौन-कौन था? O, B और O, D को पहले से प्रूब किया ना O, B और O, D इसको हमने पहले से प्रूब किया है कि यह दोनों बराबर है दिखो O, B, E, O, D region लिखो पहले सिद्ध कर चुके प्रूब्ड अल्रेडी ठीक है पहले सिद्ध कर चुके हैं अभी अभी उपर मैंने इसको प्रूब किया था ना इसके अलमा A, B और A, D भी बराबर है क्यों क्योंकि इसमें तो कुछ कहा ही नहीं जा सकता क्यों बराबर है A, B, A, D ये वर्ग की भुजा है का है भाहिया वर्ग की भुजा है तो बेटा ये हो गया अब क्या कर सकते हो तुम अब ये कर सकते हो लिख सकते हो कि तिरबूज A, O, B तिरबूज A, O, B congruent है A, O, D के लिखो आता हा triangle A, O, B congruent to A, O, D ठीक है यह हो गया दोनों सरबांगसम सिद्ध हो गए अब क्या करोगे अब अगर तुम यहाँ ध्यान दो तो O कोण जो है दोनों के लिए बराबर है कौन-कौन अगर यह कौन हम यहाँ पर देखें कि यह 90 पर काटता है यह और यह तो क्यों अरे बाई सिंपल सी बात है यह लाइन 180 का बनाएगी सिदा फीदा ना बनाएगी ना तो यह 90-90 पर काटेंगे तो तुम क्या लिख सकते हो लिखो angle A, O, B और A, O, D यह दोनों बराबर हैं यह बराबर काहे लिए हैं रिजन लिखो corresponding part of congruent triangle CP, CT यह CP, CT से क्या है बराबर हैं और अगर तुम इसको ध्यान दो तो A, O, B और A, O, D जोड के 180 कर सकते हो क्योंकि दोनों सीधी फीदी लाइन पर है न हम ऐसा क्यों कर रहे हैं चूकि हमें 90 सीध करना इनको समकॉंट पर काड़ते प्रूब करना इसलिए इसको अपना काम बनाने के लिए कर रहे हैं क्योंकि भाईया यह बीडी जो है सीधे फीदी लाइन है और यहां पर देखो यह दो कॉंड बने दोनों 180 का बनाएंगे सीधा बनता है तो न अरे इसको ऐसे उल्टो गे तो क्या बनेगा दिमाग लगाओ को अक्छा नों में पहुंचेओ न बच्चा अब यहां पे आप ध्यान दो AOB, AOD के बराबर है तो हम AOB वैसे लिख सकते हैं और AOD को चेंज कर सकते हैं चेंज कर सकते हैं देखो नीचे दिखा रहा हूं अब तुम इतने पर ही सिर्फ फोकस करो बाकिया और कहीं नहीं अब लिखो AOB प्लस एंगल AOB देखो इसकी जगप मैंने AOB क्यों लिख दिया च 180 इनको जोड़ोगे विट्टा तो यह टू इंटू AOB आएंगे इकवल 180 यहां से जब हम एंगल AOB निकालेंगे तो 180 में दोस इधर आएगा भाग दोगे तो 90 आजाएगा कितना आजाएगा नब आजाएगा ना और हमें क्या दिखाना था AOB 90 है अगर AOB 90 है तो इसी तरह से इधर साइड में लिख लो दिख तो रहा है न इसलिए नीचे लिखो इसलिए अंगल AOD 200 है तो इसलिए नबे होगा क्यों होगा देच είναι लिख winter क्योंकि क्योंक्य एंगल AOB द्यृवत इक दोनों बराबर है अबर यह दोनों बराबर हैवस हो गया फ्रूप लेकिन इसमें क्या और कर सकते हो पुछ कर सकते हो हाँ कर यह सकते हो अब इतना हो गया आप नीचे लिख दो आता हां ऐसे लिख दो इसलिए a c यह पर्पेंडिकुलर है ए डी पर यह करना था ना बीडी पर था सुर्णी बी डी पर एसी परपेंडी कुलर किस पर है थिक है एसी जो है वहादि परक्रिकूलर है यह चीछ तुम दिखाओ गया ठीक है भी डी हम हें यह तुप करना था बस हो गया ऊःसारे पार्ट में करने थे एक नजर में पूरा कुष्चन देख लो अगर कोई डाउठफ तो बता देना जलदी करें पूरा कुष्चन देख्ञे trying एक नजर में पूरा सवाल देख लो जल्दी से फट से उसके बाद इसको नोट कर लो देखो